पप्पू की पत्नी बिमार हो गई तो वह डॉक्टर के पास ले गया। डॉक्टर देखने के बाद बोला ये तो मर गई। पप्पू उसे जलाने ले जा रहा था तो उसकी पत्नी अर्थी से उठकर बोली मैं आभी तक जिंदा हूँ मरी नहीं हूँ बस बेहोश हो गई पप्पू तु चुपचाप लेट जान पड़ वैसे भी तु डॉक्टर से जादा जानती है क्या जलाओ रे जलाओ मैडम सुरेश से तुने आज भी अपना होमवक नहीं किया आज तुझे सामने वाले कमरे में बंद करती हूँ सुरेश मैडम जी होमवक तो इस लड़की ने भी नहीं किया ऐसा करो हम दोनों को एक साथ कमरे में बंद कर दो मतनी सज कहो कितनों के साथ सोई हो पती सोया तो बस तुम्हारे साथ सेगडों के साथ जागा पूर की रात